नमस्कार। सो देखिए, ये है राजस्थान की वेबसाइट का होम पेज, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन हो रही है आप लोगों को, बहुत फ़ोन आ रहे हैं, तो मैं कोशिश करके आपको सब कुछ दिखाता हूँ जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है। और इसलिए पहले सारे फालतू के बंद कर देते हैं, आपके सामने खोला जाएगा। तो ये होम पेज है। सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट है, जो हमें पता होना चाहिए कि कितनी सीटें खाली हैं, ठीक। ध्यान से इसको देखिए, सरकारी की भी काफ़ी खाली है, पर हमारे जितने ज़्यादा जो श्रोता हैं वो देखिए जी एम सीज़ में अभी भी कहने को तो उन्नीस उन्नीस सीटें भी खाली हैं। तो राजस्थान में जो लोग सरकारी एस्पिरेंट्स हैं वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा गवर्नमेंट सीट के लिए अभी भी, क्योंकि उन्नीस और दस इतनी सीटें खाली हैं, ठीक है जी। उसके बाद पर ये जो सीटें खाली राजस्थानी डोमिसाइल के लिए हैं। प्राइवेट में आ जाइए, अमेरिकन जनरल सीट जीरो, अनंता जीरो, गीतांजलि तीन सीटें हैं। राजस्थान में बारह कॉलेज है अब, ठीक। फिर अगला कॉलेज चार सीटों का आ रहा है, जेएनयू जनरल सीट चार सीटें, महात्मा गांधी जनरल सीट हमें पता था जीरो, तीन सीटें बची। फिर निम्स में सिर्फ तीन, पैसिफिक उदयपुर की जनरल सीट सात, एक सीट पैसिफिक मेडिकल कॉलेज की, और कोर्ट ऑर्डर में बारह सीट। अभी कोर्ट ऑर्डर क्या है उससे पहले ख़त्म कर लेते हैं। एक सीट व्यास, एक सीट सिर्फ तांतिया, और फिर जेआईटी में भी आपको दिख रही हैं फोर्टी थ्री सीट्स। अब जाते हैं कोर्ट कोर्ट ऑर्डर पे। तो देखिए और कोई बात नहीं है, बेसिकली इस साल अचानक से जिसे बोलते हैं चलती काउंसलिंग में जेआईटी की सीटें पचास से सौ की गई हैं और पैसिफिक उदयपुर की सीटें डेढ़ सौ से ढाई सौ की गई। तो ये जो सौ सीटें हैं या ये पचास सीटें हैं ये फिलहाल किसी तो कोर्ट में हैं, तो इसीलिए वो यहाँ पर शुरू से ही अलग नज़र आ रहा है। कोई चिंता की बात नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है ना। तो आप इनको नॉर्मल सीट समझिए, लेकिन आपको इससे पता चल गया कि क्यों हो रहा है। अब इसी को बैक करते हैं। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है जो बॉन्ड भरवाया जा रहा है, जो नोटिस में लिखा हुआ था। अभी बॉन्ड दिखाता हूँ। तो जब ये नोटिफिकेशन आया था उसमें बॉन्ड का जिक्र था ना, और आप जानती हैं छः बजे तक बेसिक रजिस्ट्रेशन का टाइम है आज, उसके बाद बारह बजे का टाइम है फॉर्म को सबमिट करने का, पर आप छः बजे मान के चलिएगा। और फिर कल तक का समय है चॉइस फिलिंग करने का और साथ में डिपॉजिट देने का। अट्ठाईस तारीख को हमें जयपुर जाके कागज़ जमा कराने हैं। और उससे पहले एक और चीज़ भी दिखाता हूँ आपको, जो कि आप, आप ना फीस स्ट्रक्चर पूछ रहे हैं। देखिए फी इंफॉर्मेशन शीट ऐसे ना लिखा होता है हर जगह, तो आपको मालूम है अमेरिकन के स्टेट की फीस इतनी है, मैनेजमेंट की इतनी है, और बैंक गारंटी यहाँ क्लियरली हर एक नीचे लिखा होता है।
State nature fees is under consideration is applicable on management. इस तरह आप हर कॉलेज के बारे में ज़रूर पढ़िएगा पहले, ये सब करने से पहले भी पता चले किसी कॉलेज में बैंक गारंटी है और आप पहुंच गए बिना सोचे। एक्चुअली जो जितनी आपको खाली सीटें नज़र आ रही है ना, इसमें मोस्टली इस जे I T forty three को छोड़ दें तो वो वही हैं जो कि बच्चा अचानक से फंस गया, वहाँ ज्वाइन करने पहुँचा था और पता चला कि बैंक गारंटी कंडीशंस फुलफिल नहीं कर सकते। सिमिलरली नीचे मैनेजमेंट सीटें भी हैं कुछ कुछ। और फिर से देखिए अमेरिकन फिनिश है, एक सीट खाली है, अनंता में शायद दो हैं, अमेरिका अनंता में दो सीटें खाली हैं, गीतांजलि में एक है, फिर जे एन यू में तीन सीटें हैं, उसमें उनतीस सीटें सबसे ज़्यादा पी I am S में है, चौदह पी एम सी एच में है और सात सीटें फिर से जे I T में जो नई पचास सीटें मिली हैं वो हैं। सबका फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर लिखा हुआ है, क्लियर है। इस शीट को खोलिए आप। अब आ जाइए बॉन्ड पे। वो बॉन्ड का मोटा मोटी मतलब ये है कि जब आप डॉक्यूमेंट देंगे, आप इसको साइन कर रहे हैं कि आप राजस्थान ज्वाइन करेंगे करेंगे, वरना पूरे उस कॉलेज की पूरी फीस देनी पड़ेगी। ये देखिए, on demand tuition fee for the complete course और सम ऑफ दस लाख विच एवर इज हायर. तो हायर तो फीस ही है ना। तो बेसिकली मोटा मोटी बात यह है कि राजस्थान को भर रहे हैं तो राजस्थान ही ज्वाइन करना पड़ेगा अगर आप अट्ठाईस तारीख को जाके आपने कागज़ जमा करा दिए। और अगर अट्ठाईस तारीख को जाके कागज़ नहीं जमा कराने हैं तो फिलहाल पाँच लाख रुपए भी क्यों ही दे रहे हो राजस्थान सरकार को? तो मतलब फिर आप चॉइस फिलिंग भी मत कीजिए ना, चॉइस फिलिंग कर दोगे तो सब कुछ बेकार हो जाएगा, सीट मिल भी जाएगी तो आप ज्वाइन नहीं कर सकते, और कोई भी रिजल्ट सत्ताईस से पहले तो आना नहीं है। तो राजस्थान में तभी आगे बढ़िए जब बिल्कुल क्लियर रहे, जहाँ भी सीटें बची हुई हैं बिल्कुल सोच समझ के ये वाली शीट देखकर हर कॉलेज के बारे में लिखा होता है, फिर फैसला कीजिएगा। ओके, और किस कॉलेज के अंदर एग्जैक्टली क्या है, कहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए कुछ बातें ऐसी है जो वीडियो में मैं नहीं बता सकता, तो यू हैव टू टेक, अगर आप सारा काम खुद भी कर रहे हैं, just take our paid call, आपको ये बता दिया जाएगा कि किस कॉलेज में किस तरह का इंतज़ाम है बैक गारंटी छुड़वाने का, किस कॉलेज में नहीं है। So call us on nine six four three three six two three two zero. ये कॉल हमारी वही नॉर्मल फाइव थाउजेंड रुपीज़ की कॉल है। काउंसलिंग में हमारी मदद लेना चाहते हैं, राजस्थान कॉलेज से डील करने में हमारी मदद लेना चाहते हैं, then you know our fees which is one point five lakh rupees. And वैसे ओवरऑल काउंसलिंग पचास हज़ार रुपये है राजस्थान और बाकी सबको मिला के। Okay, have a nice day, bye bye. You know our number nine six four three three six two three two zero. तो ये वीडियो था पूरी जानकारी राजस्थान के सारे रूल्स के बारे में। ये बॉन्ड भी आ चुका है। Okay, bye bye, take care.